जय महाकाली मित्रों। मित्रों, अगर किसी घर में कोई व्यक्ति है जो बहुत ज़्यादा नाराज़ नाराज़ रहता है, घर में जो बच्चे हैं बहुत ज़्यादा चिड़चिड़े हो गए हैं, आपकी बात नहीं सुनते हैं, या घर के बड़े बुजुर्ग ऐसे हो गए हैं जो आपकी बात नहीं सुनते हैं, आपका पति आपसे सही से बात नहीं करता और बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ा हो गया है, या कोई तीसरा प्रश्न है जो बीच में आ गया है, इसके अतिरिक्त कोई भी परेशानी हो जो कि आपके घर परिवार में है और आपसे कोई भी बात ढंग से नहीं कर रहा है, तो इसमें vashikaran बहुत ज़्यादा आवश्यक हो जाता है। गलत राह पे अगर व्यक्ति चल रहा है, जैसे दारू पीने लग गया है या जुआ सट्टा खेलने लग गया है, और भी कई बातें हैं जो व्यक्ति परेशान कर रहा है बहुत ज़्यादा। अगर कोई पुरुष है, स्त्री गलत चल रही है, बार बार मायके जाती है, वहाँ से कुछ करवाती है किसी पे, घर में कुछ करवाती है, किसी भगत के पास बार बार जा रही है और घर का माहौल जो है बहुत ज़्यादा बेकार हो गया है, या कोई तीसरा पर्सन बीच में आ गया है पति पत्नी के, तो ऐसे में vashikaran बहुत ज़्यादा आवश्यक हो जाता है। ऐसे में आप vashikaran कर सकते हैं, ये ईश्वर भी कहता है, क्योंकि इसमें आपने संकल्प लिया होता है, देवी देवता इस शादी से, जो आपकी शादी है उससे जुड़े होते हैं, तो इसमें कुछ भी गलत नहीं होता, इसलिए आप vashikaran कर सकते हैं। या घर के बच्चे जो हैं बहुत ज़्यादा बिगड़ते जा रहे हैं, पढ़ाई में उनका ध्यान नहीं है, आपकी बात नहीं सुनते, किसी और की बात सुनते हैं, या ऐसा हो गया है कि आपके घर में कोई और लेडीज़ है उसकी ज़्यादा बात सुन रहे हैं और आपकी नहीं सुन रहे, तो ऐसे में टोने टोटके भी कार्य करते हैं। क्या पता आपके घर परिवार में ही किसी ने उनको वश में कर रखा हो या आपके ऊपर तंत्र कर रखा हो। आजकल जो है दुश्मन जो है घर में ही होते हैं, बाहर वाले कभी भी दुश्मन नहीं होते। सौ में से सत्तर परसेंट घर में ही दुश्मन मिलेंगे आपको, बाहर नहीं मिलेंगे इतने ज़्यादा आपको, ठीक है ना। तो ऐसे में vashikaran बहुत ज़्यादा आवश्यक हो गया है और vashikaran आप कर सकते हैं। तो आज मैं आपको एक ऐसा मंत्र बताने जा रहा हूँ जो कि स्त्री पुरुष दोनों इस्तेमाल कर सकते हैं, बच्चों के लिए भी, बुजुर्गों के लिए भी। अगर कोई व्यक्ति गलत चल रहा है या कोई तीसरा पर्सन आ गया है बीच में, उसके लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं। स्त्री पुरुष कोई भी कर सकता है, ठीक है ना। जागृत मंत्र है, शावर मंत्र है, जो भी व्यक्ति घर में अगर बहुत ज़्यादा ख़राब है, किसी एक के लिए करना है या घर में सारे व्यक्तियों के लिए करना है, जितने भी व्यक्ति हैं वो अच्छी राह पर चलें। गलत के लिए कभी भी इस्तेमाल मत करना कि इन सबको अपने वश में कर लेती हूँ और अपने हिसाब से चलाती हूँ या चलाता हूँ, तो ऐसा कभी भी मत करना, आपके ऊपर भी उल्टा पड़ जाएगा, इसका भारी पड़ेगा आने वाले समय पे। थोड़े दिनों के लिए vashikaran हो जाएगा, बहुत अच्छा हो जाएगा, आपके हिसाब से सारे व्यक्ति चलने लगेंगे, लेकिन थोड़े दिनों बाद ही इसका असर खत्म हो जाएगा अगर आपने गलत में चलाया तो, और फिर आपको डबल झेलना पड़ेगा, मुसीबतों का सामना करना पड़ेगा। इसीलिए अच्छी तरह चलाना, अच्छे भाव से चलाना कि जो मैं vashikaran कर रही हूँ इससे सभी के जो मन है, जो भी चंचल है, जो भटक रहा है, वो सब अच्छी राह पर चले, सही और गलत में फैसला करें, ऐसा कह के मंत्र का इस्तेमाल करना है, ऐसे भाव से इस्तेमाल करना है। कहने की भी आवश्यकता नहीं है इसमें कुछ भी देवी देवता से, सिर्फ मंत्र को जपना है, इसमें और कुछ भी विधि नहीं करनी आपको। पूजा पाठ इसमें आवश्यक नहीं है आपको करने के लिए, जागृत मंत्र है तो आपको सिर्फ जपने की आवश्यकता है, ठीक है ना। गलत भाव कभी भी मत रखना, ये मैं बार बार बोल रहा हूँ। अगर आप अच्छे के लिए चलाओगे तो आपके लिए तुरंत ही कार्य करने लग जाएगा ये मंत्र, ठीक है। मैं वीडियो में लिखित रूप में आपको मंत्र भी दे दूंगा और बोल के भी बता दूंगा। शावर मंत्र है, एक माला श्री गणेश की करनी है, एक माला गुरु मंत्र की करनी है। भगवान शिव का आशीर्वाद लेना है प्रार्थना में, प्रार्थना करते हुए, अपने पितरों का आशीर्वाद लेना है प्रार्थना करते हुए, और कुलदेवी देवता से प्रार्थना करना है, जो आपके इष्ट देवता हैं उनसे प्रार्थना करनी है, ठीक है ना। और आपको सिर्फ और सिर्फ इस मंत्र का जाप करना है। मंत्र क्या है, मंत्र सुन लो। ओम मोहना रानी मोहना रानी, चली सैर को सिर पर धर तेल की दोहनी, जल मोहू थल मोहू मोहू सब संसार, जो मेरा कार्य ना करे तो नरक की भाटी में पड़े। आदेश आदेश आदेश, गुरु गोरखनाथ को आदेश। इस मंत्र का आपको एक माला का जप करना है। रात्रि में दस बजे के बाद कर सकते हैं, सुबह कर सकते हैं ब्रह्म मुहूर्त में, या दिन में कर सकते हैं। इसमें कोई नियम पालन नहीं है, आप किसी भी समय पे कर सकते हैं। हाँ, लेकिन एक ही टाइम होना चाहिए जितने भी दिन आप करेंगे। इसमें आपको संकल्प लेने की आवश्यकता नहीं है कि आपको दस दिन करना है कि इक्कीस दिन करना है कि इकतालीस दिन करना है। आप जितने दिन करना चाहें कर सकते हैं। जित, जितना करेंगे उतना आपके लिए अच्छा होगा, और आप एक माला अगर करते ही रहेंगे तो और भी ज़्यादा अच्छा होगा।
और कई व्यक्ति हैं जो नौकरी करते हैं, जॉब करते हैं, उनके पास इतना टाइम नहीं है कि वो एक माला का जप कर सकें या देवी देवताओं से प्रार्थना कर सकें। तो ये जो मंत्र है, जब भी आप जॉब पर से आओ, स्त्री है तो स्त्री इस मंत्र को 21 बार पढ़कर अपने घर में, अपने कमरे में 21 बार पढ़कर जो खाना बनाती है सब व्यक्तियों के लिए, गृहिणी है, उस खाने में दो इलायची पर फूंक मारकर उस खाने में मिला दे और सारे व्यक्तियों को खिला दे। इसमें ही कार्य हो जाएगा। अगर कोई पुरुष करता है तो सेम यही विधि कर सकता है, लेकिन अगर ये विधि नहीं कर सकता, कोई बाहर से चीज लेके आ जाए, जैसे सेब संतरे केले हो गए, और भी खाने की बहुत सारी चीज़ें होती हैं मीठी, वो सामान ले आए और घर में आके 21 बार मंत्र पढ़ के उन पर फूंक मार के उनको खिला दे। इसमें भी कार्य आपका सिद्ध हो जाएगा 10 या 11 दिन में। आप अपने आप अपने घर में देखेंगे कि जो व्यक्ति ज़्यादा बिगड़ गया था, गलत राह पे चल पड़ा था या कोई तीसरा व्यक्ति आपके बीच में आ गया था, वो दूर हो जाएगा और आपके घर घर परिवार में बहुत ज़्यादा प्यार मोहब्बत से लोग रहने लगेंगे। अगर लड़ाई झगड़ा होता था तो वो भी ख़त्म होना शुरू हो जाएगी। इसमें आपको प्रार्थना करनी है मोहना देवी से कि हे मोहना देवी, जो भी मैं vashikaran कर रहा हूँ इसमें मेरा साथ दो और मुझे सफलता का आशीर्वाद दो। ऐसी प्रार्थना करनी है आपको, इसमें आपका कार्य सिद्ध हो जाएगा। एक बात का आप याद रखना कि एक ही टाइम आपको जप करना है और घर में ही जप करना है, बाहर आपको जप नहीं करना, चलते फिरते आपको जप नहीं करना। इस बात का विशेषकर आप ध्यान देना। बहुत ही सरल विधि के साथ प्रचंड vashikaran होता है और अगर अच्छे भाव से करते हैं तो बहुत ही अच्छा फल इसका निकल के आता है। हमने करके देखा है, इसलिए हम आपको बता रहे हैं, ठीक है ना। इसको करो, खुश रहो। इसमें आपको नियम पालन की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। जैसी भी हालत में हो आप जप कर सकते हो। ऊपर बैठो, बेड पर बैठो, नीचे बैठो जमीन पर, हाथ मुंह धो ना धो कोई फर्क नहीं पड़ता। नियम पालन की आवश्यकता नहीं है। अपने घर के मंदिर में अगर आप बैठना चाहते हो तो अपने घर के मंदिर में बैठ के भी आप जप कर सकते हो एक माला का या 21 मंत्र। लेकिन अगर आप अपने घर के मंदिर में बैठोगे तो वहां पे आपको पंच स्नान, पंच स्नान करना पड़ेगा या तो नहाना पड़ेगा, ठीक है ना। तो इसको करो और खुश रहो। मैं माता रानी से प्रार्थना करूंगा कि आपको इस प्रयोग में, इस उपाय में सफलता का आशीर्वाद दे, इस मंत्र जप में सफलता का आशीर्वाद दे। मिलते हैं अगली जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय महाकाली, जय महाकाली, जय महाकाली।